जहां कल संसद पर हमले की 22 वी बर्ची थी ठीक उसे दिन फिर से एक बार संसद के सुरक्षा में चूप देखने को मिला दरसल कल चलती संसद में विजिटर लॉबी से दो युवक कूद गए इसके साथ ही दोनोंने संसद के अंदर अपने जूतों में चुपाई हुए स्मोक क्रेकर का भी प्रयोग किया वही इन दो युवकों के अलावा दो प्रदर्शनकारी संसद के बाहर हंगामा कर रहे थे संसद के भीतर की तरह इनोंने बाहर भी स्मोक क्रेकर का यूज़ किया घटना के बाद लोगसभा की कारवाई भी दो बज़े तक स्थगित कर दी गए थी वही मामले के बाद नेताओं में काफी भैका महौल भी देखा गया नेताओं का कहना था कि घटना की सबसे बड़ी बज़र सुरक्षा में चूप थी वही अब मामले को लेकर बड़ी कारवाई की गई है संसत के सुरक्षा में हुई चूप को लेकर आठ लोगों को सस्पेंट कर दिया गया है जिन आठ लोगों को सस्पेंट किया गया है उनके नाम रामपाल, अर्वित, वीर्दास, गनेश, अनील, प्रदीत, विमित, नरेंद्र बताये जा रहे हैं इसके साथ ही पूरे मामले की जाच दिली पुलिस की स्पेसल सेल कर रही है साथ ही सुत्रों की माने तो संसत की विजिटर गैलरी में अब काच लगाया जाएगा साथ ही सुरक्षाकर्णियों की संख्या को बढ़ाया जाएगा सदन के अंदर और सुरक्षा कर्मियों की तैनाती की जाएगी एंट्रिगेट पर बॉडी स्कैनिंग मशीन लगाया जाएगा वही मामले में अभी तक पांच लोगों को गिरफतार किया गया है जिन दो प्रदर्शन कारियों ने संसत के अंदर घटना को अंजाम दिया उनके नाम सागर और मनोरंजन है इसके साथ ही बाहर प्रदर्शन कर रहे दो प्रदर्शन कारियों का नाम अनमोल शिंदे और नीलम है महिला प्रदर्शन कारी नीलम हिसार की रहने वाली है परार चल रहा है जिसके तलाश की जा रही है वहीं जाज में ये भी पता चला है कि सभी आरोपी एक दूसरे को जानते थे सभी शोशल मीडिया के जरी एक दूसरे के कांटेक्ट में थे और शोशल मीडिया के द्वारा पूरी घटना की ओजना बनाई थी वहीं इन सभी पर ग